हेलो फ्रेंड, Tandon Kitchen में आपका स्वागत है। अभी तक आप मेरे चैनल के साथ जुड़े नहीं हैं तो सामने दिख रहे रेड कलर के सब्सक्राइब पर इस प्रकार से क्लिक करें और मेरे चैनल के साथ जुड़ें और सामने दिख रही बेल आइकन को भी क्लिक करना न भूलें ताकि मेरे आने वाली रेसिपी की अपडेट आपको मिलती रहे। हेलो फ्रेंड, आज मैं आपको ये aloo ke चटपटे पराठे किस प्रकार बनाए जाते हैं वह बताने वाली हूँ। वो आपने अभी तक नहीं खाए होंगे। चलिए चटपटे पराठे किस प्रकार बनाए जाते हैं वह मैं बताती हूँ। aloo ke parathe बनाने के लिए मैंने तीन उबले हुए aloo लिए हैं जिसे मैं मैश करूँगी। मैं किसनी से मैश कर रही हूँ, आप चाहें तो इसे दबाकर भी मैश कर सकते हैं। ये aloo मैंने मैश कर लिए हैं। अब मैं इसमें मसाले डालूंगी। एक चम्मच नमक, एक चम्मच मिर्च पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच खड़ा धनिया, एक चम्मच अनारदाना, एक चम्मच कसूरी मेथी, एक हरी मिर्ची कटी हुई, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक छोटा बाउल दही, एक छोटा बाउल बेसन, एक बाउल गेहूं का आटा, थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और एक चम्मच रिफाइंड ऑयल। इन सबको हम मिक्स करके आटा मल लेंगे। इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना। हमारे उबले aloo और दही की नमी से ही ये आटा मला जाएगा। यदि हमारा आटा नरम रह जाए तो हम थोड़ा आटा या बेसन इसमें और डाल के आटे को कड़क कर सकते हैं। और यदि आपको आटे की मात्रा ज़्यादा लगती है तो आप थोड़ा सा दही और डालकर उसको बराबर लेवल का आटा मल सकते हैं। आटा मैंने मल लिया है, गैस पे तवा रखा है, गैस को सिम पर रखा हुआ है और मैं अब पराठे बनाने लगी हूँ। इतना बड़ा हमें गोला लेना है और सूखे आटे से इसको लपेटकर और paratha बेलना है। paratha हमें ज़्यादा मोटा या ज़्यादा पतला नहीं बेलना है।
तवा हमारा गर्म हो चुका है। अब मैं तवे पे paratha डाल रही हूँ। गैस को सिम या मीडियम पर ही हमें रखना है। paratha हमारा एक साइड से सिक जाएगा, तब हम दूसरी साइड से सेकेंगे। थोड़ा-थोड़ा ऑयल डालते जाएंगे और सेकते जाएंगे। अब हम पराठे को दूसरी साइड में पलटेंगे और इसमें ऑयल दूसरी साइड लगाएंगे। पराठे को हम दोनों साइड से ब्राउन होने तक सेकेंगे। गैस को हम सिम पर या मध्यम पर रखेंगे। हमें खासकर इस चीज़ का ध्यान रखना है कि यदि हम तेज़ आंच रखेंगे तो हमारा paratha जल भी सकता है और अंदर से कच्चा भी रह सकता है, इसलिए हमें सिम पर ही सेकना है। paratha हमारा दोनों साइड से ब्राउन हो चुका है और ये अब खाने के लिए तैयार हो गया है। मैं प्लेट में से निकाल रही हूँ। इसी प्रकार हम सब पराठे बनाएंगे। ये आलू के चटपटे पराठे खाने के लिए तैयार हैं। दही और अचार के साथ इसका आनंद लीजिए। और यदि बनाने का तरीका पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मुझे कमेंट भी करिएगा ताकि आपके विचार मुझे मालूम पड़ सके। Thank you.